हेलो इस्ट्रेंड्स कैसो आप लो आज फेर मैं अपना नेस्ट वीडियो लेकर के आपके सामने आया हूँ जो काफी लंबे समय तक वीडियो नहीं बनना था आज में UP Board का उस चेप्टर में कुछ टापिक अभी बाकी थे उस टापिक को हम पहले क्लियर करेंगे उसको कंप्लीट करेंगे उसके बाद अब हम डेली वन बाई वन एक एक टापिक एक चेप्टर को टच करेंगे अब हम माइक्रोप्स in human welfare चैप्टर पढ़ रहे थे जिसमें माइक्रोप्स के क्या important role है माइक्रोप्स कैसे use होता है in household product तो household product में हमने पढ़ा हुआ था कि चीज के बनाने में बटर के बनाने में ठीक है हम कैसे फिर curd के preparation में माइक्रोप्स कैसे useful होते हैं इसके बाद हम देखेंगे कि अब industrial means microbes in industrial products बहुत से ऐसे industrial products हैं जिसमें microbes involved होते हैं microbes का यूज होता है और उस microbes का यूज करके जितने भी industries हैं अपने product को बनाती है रा material का यूज करती है microbes का यूज करती हैं और इन सब के help से अपना वह product बनाती है ऐसे करके माल लीजिए बेवरेज industry है जो बेवरेज बेकरी के product को फिर alcoholic product को बनाते हैं ऐसे ही जो pharmaceutical companies हैं वह अपने कुछ दवाओं को बनाते हैं इसलिए हम antibiotics के बारे में बोल सकते हैं कि different type of antibiotics बनता है तो हर जगर microbes का क्या होता है अपना एक important role होता है जिसमें जो ही industry होते हैं वह microbes का यूज करते हैं और अपने different product को बनाते हैं अब उसमें हम सबसे पहले देखेंगे in case आप beverage industry उसके बाद हम देखेंगे antibiotics के case में कि कैसे microbes हैं जिनका यूज करके जो company होती है जो industry होते हैं अपने product को बनाते हैं अब यहां पे जो industry होता है उसमें जो industrial production होता है उसमें microbes को grow कराया जाता है और microbes को grow कराने के लिए एक बहुत ही बड़ा large vessel यूज किया जाता है और वो जो large vessel होता है that is fermenters और बायो reactors के बारे में detail जब हम बायो technology स्टार्ट करेंगे तो वहां पर हम बायो बायो रियक्टर के बारे में पूरा detail पढ़ेंगे कि बायो रियक्टर कौन सा commonly use होता है बायो रियक्टर यूज करने का main purpose क्या है तो इस बायो रियक्टर को हम यहां छोड़ते हैं ताकि हम अच्छे से इसके बारे में बायो टेक्नोलोजी के अंदर में study कर सकते हैं अब हम स्टार्ट करेंगे fermented beverage के case में जो microbes हैं उनका कैसे यूज होता है देखिए हम सबसे पहले देखेंगे fermented beverage के case में कैसे microbes यूज होता है तो देखो बहुत से टाइप के microbes है जिनका bakery industry में beverage industry में यूज होता है और उनके यूज से different type of product को companies बनाती है अब इसमें जैसे महलोग production of beverages like wine, beer, whiskey, brandy and rum इन सब को बनाने में microbes का क्या होता है यूज होता है commonly हम एक enzyme like zymase enzyme का यूज करते है because zymase enzyme convert glucose into alcohol into alcohol so अब जो zymase enzyme होता है ठीक है यह glucose को कित में convert करता है alcohol में convert करता है SM commonly isst का भी use करते है isst का use bakery industry में भी किया जाता है कभी-कभी isst का one marks में हर एक competitive examination में आपके home examination में पूछ लिया जाता है what is the scientific name of baker's isst और braver's isst तो इसका scientific name आप अच्छे से लग कर लेना isst का जो scientific name होता है that is Saccharomyces cerevisis, spelling mistake आप न करना, Saccharomyces cerevisis is the scientific name of isst या isst का क्या है scientific name है और isst का वेवर's isst या baker's isst भी करते हैं क्योंकि alcohol के बनाने में भी क्योंकि fermentation होता है तो fermentation में commonly हम यूज करते हैं इस्ट का और इसके यूज से different type of product को क्या किया जाता है बनाया जाता है तो अब जो वेवरेस product होते हैं तो वेवरेस product में आपको मैंने example बताया हुआ है कि wine हो सकता है, beer हो सकता है, whiskey हो सकता है, brandy हो सकता है हम सभी के सभी alcoholic drink है बट इनमें जो alcohol का percentage होता है इनमें किसी में ज्यादा होता है किसी में कम होता है और alcoholic content यानि कि जो alcohol की quantity होती है उसको maintain करने के लिए distillation process होता है ठीक है तो microbes का use करके beverage product भी बनता है और yeast का use हम commonly करते हैं जो कि saccharomyces services का क्या है scientific name है ठीक है ब्रेवर सिस्ट भी कर सकते हैं और zymase एक enzyme है जिसका use गुलकोच का alcohol में conversion के लिए किया जाता है ठीक है देको distillation कभी कभी पूछ लिया रहता है तो distillation में देको beer में जो alcoholic content होता है में भी 3-6% होता है वाइन में 9-12% होता है विस्की में से जादा होता है 40-45% तक होता है ठीक है तो distillation क्या होता है तो increase the alcoholic content किसी भी alcoholic drink में alcoholic content को increase करना क्या होता है distillation और beer में अगर देखा जाए alcoholic content तो that is maybe 3-6% and while in case wines कितना होता है 9-12% इसके बाद हम देखते है एंटिबाटिक्स क्या होता है एंटिबाटिक्स के बारे हम देखते हैं एंटिबाटिक्स तो एंटिबाटिक्स का है एक chemical substance है तो परणा इसकी स्टी जानते है अब देखो जो टर्म एंटिबाटिक्स है एंटिबाटिक्स टर्म को दिया था वाक्समेन में इन 1942 अब दिया था 1942 किसने वाक्समेन थम बोर सकते हैं कि एंटीबायतिक्स जो तम दिया गया था एक साइन्टीस्ट थे जिनका नाम वाक्समेन था और उन्होंने 1942 में एंटीबायतिक्स टम को दिया था अग जो एंटीबायतिक्स है वर डिराइग हुआ है Greek word से किससे डिरेंड हो है? गरीक वर्स से Anti मिंस होता है Against Anti मिंस क्या होता है? Against And Biow मिंस होता है Life And Together They Mean Against Life किसका Against भ говорi हमारे और आपके नहीं ये जो Antibiotics होता है अगर Against, Life काम कर रहा है तो किसके Against काम कर रहा है? अब हम लोग के life against काम नहीं कर रहा है plants के life के against काम नहीं कर रहा है yeah, microbes के जैसे bacteria हम बोल सकते हैं तो microbes commonly जो bacteria होते हैं उनके life के against काम करता है या तो उनके growth को inhibit करने का काम करेगा या फिर या उनको मारने का काम करता है ठीक है? और जो antibiotics है, यह microbes माइक्रोप्स का यूज करके बनाय जाता है जितने भी एंटिपाइटिक्स है उनका यूज किसी माइक्रोप्स का यूज करके बनाय जाता है और यह माइक्रोप्स का जो ग्रोथ होता है उनको इन्हीबिट करता है और उनको किल भी करने का काम करता है इसी भी बोलते हैं कि एं human being, हम लोग के like against नहीं, plant के like against नहीं, इसके microbes, especially हम बोल सकते हैं bacteria, यह bacteria के like against काम करते हैं, यह निकि मारने का काम करते हैं, अब जो antibiotics है भाई, chemical substance है, जो microbes के थुरू बनाए जाता है, यह microbes के कुरूद कोई नहीं बिट करता है, और उनको kill करने का भी काम करता है, अब हम देखते हैं कि सबसे पहला antibiotics किसने discover किया और कौन थे भाई, अब देखते हैं कि जो सबसे first antibiotic था, first antibiotic था penicillin, penicillin का discovery बहुत पुछायता है कि सबसे पहले antibiotic का खोज किसने किया था, तो आपका simple answer है, Alexander Fleming, तो Alexander Fleming, ऐसे scientist थे, जो सबसे पहले first antibiotic like penicillin का discovery किये थे, Actually, जो Alexander Fleming थे, वो एक bacteriologist नहीं थे, commonly अपने lab में experiment कर रहे थे, एक bacteria को grow कर रहे थे, जिसका नाम staphylococcus तो जब वो अपने lab में काम कर रहे थे, जो culturing plate होता है, हम बोल सकता है petri dish, उसमें वो staphylococcus bacteria को grow कर रहे थे, उसमें से एक petri dish, एक plate में उन्होंने देखा कुछ मॉल्स ग्रो कर रहे है, मॉल्स हम बोल सकते हैं कि fungus, ठीक है, तो मॉल्स ग्रो कर रहे है, उस मॉल्स को जब उन्होंने study किया, देखा कि किस type का मॉल्स है, तो उस मॉल्स को उन्होंने penicillium notatum बता है, जो कि एक type का fungus है, तो जब उन्होंने अपने cultureing plate पे देखा, एक किसी एक cultureing plate पे एक मॉल्स ग्रो कर रहा है, और उस मॉल्स के बारे मॉन्होंने जब study किया, तो ओ मॉल्स क्या था? पेनिसिलियम notatum, और इसलिए बोला था कि सबसे पहले, अलेकजेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलियम notatum से penicilline का discovery किया, बट इंट्रेस्टिंग बात है कि वह penicilline के discovery के बारे में, एंटी बायोटिस के discovery के बारे में काम नहीं कर सकते, नहीं कर रहे थे, यह एक एन accidental experiment है, यानि कि luck by chance हम बोल सकते हैं, कि यह उनसे discovery हो गया, on the time of second world war, American soldiers पे उन्होंने इसको apply कराया, American soldiers दीरे-दीरे क्योड होते गया, और इसके लिए इनको Nobel Prize भी दिया गया, तो बोल सकते हैं, कि an accidental experiment था, जिस पे काम नहीं हो रहा था है, कि अचानर all of sudden उनसे discovery हो जिसका created जाता है, Alexander Fleming को, तो Alexander Fleming ने सबसे पहले Penicillium notatum fungus से Penicillin का discovery किया, बट nowadays on industry level, Penicillin is obtained from another species, that is Penicillium chrysozenum, Penicillium chrysozenum, आज के तिक में industry level पे Penicillium chrysozenum से Penicillin का production किया जाता है, Penicillin को बनाया जाता है, अब देखिए जो Penicillin था, उसको second word war के time, पे American soldiers को treat करने के लिए उनका जो चोट लग रहा था, उस पे apply किया जा रहा था, जिससे काफी हर्त तक उनकी जो चोट थे भर रहे थे, जिसके लिए इनके साथ और भी दो साइंटिस्ट है, जो इसके discovery के case में लगे हुए थे, ओधे चैन और फ्लोरी, अंस चैन और फ्लोरी, इसके लिए फ्लेमिंग को, अंस चैन और फ्लोरी को अवार्ड दिया गया, नोबेल प्राइस इन 1945, जो इन 1945 में फ्लेमिंग, चैन और फ्लोरी को पेनिस्लीन के discovery के लिए नोबेल प्राइस दिया गया, ठीक है, फॉर दिस्कावरी या पोटेंशियर यूजा पेनिस्लीन आइस एंटिपाइटी, किनों ने पेनिस्लीन पे काम किया था, पेनिस्लीन का discovery किया था, जिसको second world war के time पे, American soldiers को treat करने में, उनके घाव को भरने के लिए apply किया गया, काफी हग तक उन में recovery देखा गया, जिसके लिए इनको नोबेल प्राइस दिया गया, इसके discovery के case में, आज की date में market में, बहुत से type के antibiotic एवलेबल है, आप देखोगे तो अलग अलग type के antibiotic प्रेजेंट है, तो इनके discovery के बाद, और भी antibiotics का discovery है, जिसके लिए कोई-कोई microbes का use किया जाता है, और उस microbes के use से another type of antibiotics बनाया जाता है, तो यह था पूरा discovery आप antibiotics के case में, ठीक है, फिर हम आपको next video में, next topic बताएंगे, कुछ enzymes के बारे में है, कि कौन से enzymes हैं, जिनका क्या use है, उसके बाद हम sea waste treatment के case में भी microbes का use देखेंगे, sea waste treatment में microbes का बहुत बड़ा रोल होता है, जिसके base पे primary sea waste treatment और secondary sea waste treatment के बारे में हमें study करना है, तो आप से request है, आप अच्छे से video देखो, अगर आप कोई problem है, तो आप comment box में बता सकते हैं, क्या आपको problem हो रही है, आप ज्यादा से ज्यादा subscribe करें, share करें, like करें, ताकि आपको हर एक topic का video timely मिल सके, thank you, thank you so much.